नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में बात करेंगे PFMS के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, जिसका फुल फॉर्म है पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम। इस वेबसाइट में आप गवर्नमेंट का कोई भी अगर डीबीटी पेमेंट्स आपको सेंड करते हैं या स्कॉलरशिप का पेमेंट या फिर किसी भी योजना का पैसा, तो आप इस वेबसाइट में चेक कर सकते हैं। लेकिन इस वेबसाइट में अभी प्रॉब्लम ये हो रहा है कि कोई भी अपना अकाउंट नंबर से जब चेक कर रहा है तो बता रहा नो रिकॉर्ड फाउंड, तो बहुत का बता रहा registered mobile number not found with the account number. ये सबके साथ ही ऐसा हो रहा, लगभग सभी के साथ हो रहा, अपना डाटा को फाइंड नहीं कर पा रहा है। और तो और बहुत के साथ इस तरह बता रहा payment not initiate for the beneficiary. तो इसका सॉल्यूशन, कंप्लीट सॉल्यूशन मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आप अपना पेमेंट्स का स्टेटस को चेक करना चाहते हैं और अगर आपका इस तरह का बता रहा तो इसका सॉल्यूशन क्या है, कैसे आप लोग चेक करेंगे ताकि आप लोग भी अपना पेमेंट का स्टेटस को चेक कर सकें। तो वीडियो का आप लोग कंप्लीट जरूर देखिएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो जरूर लाइक कीजिएगा, फ्रेंड ग्रुप में शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा नया नया अपडेट हमेशा पाने के लिए। तो पहले PFMS के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ कि पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम यानी कि गवर्नमेंट किसी भी प्रकार का योजना का पैसा या फिर आपका किसी भी स्कॉलरशिप का अमाउंट हो, बुक का पैसा, मनरेगा का पैसा, तो डीबीटी के थ्रू अगर भेजते हैं तो PFMS के वेबसाइट के थ्रू आप लोग इसका स्टेटस को चेक कर सकते हैं। ये पहले होता था, इस वेबसाइट में आप लोग डायरेक्ट यहाँ आके सर्च करते थे तो सर्च हो जाता था, लेकिन अभी एक डेढ़ साल से ऐसे ही प्रॉब्लम हो रहा है, कोई भी अपना डाटा को फाइंड नहीं कर पा रहा। लेकिन मैं आप लोग को एक दूसरा तरीका बताऊंगा जिससे कि आप अपना डाटा सभी कुछ जितना दिन पहले 10 साल पुराना ही आपका क्यों ना अकाउंट में भेजे हैं डीबीटी पेमेंट गवर्नमेंट, तो आप उसको चेक कर सकते हैं। या फिर स्टूडेंट का स्कॉलरशिप का अमाउंट हो या फिर किसी भी प्रकार की योजना 200, 400, 250 जितना भी सरकार की तरफ से मिला है सभी आप यहाँ पर चेक कर पाएंगे, जो कि मैं प्रोसेस में बता रहा हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो का आप लोग को एक बार कंप्लीट जरूर देखना है, आपका 100% सभी चीज़ का सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उसके लिए क्या करना होगा, आपको अपने मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना उमंग। जैसे उमंग लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक ऐप ओपन होगा जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि भारत सरकार के द्वारा ही बनाया गया ऐप है। इस ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है और ओपन करना है। इस ऐप को ओपन करने के बाद इस ऐप में आप लोग कैसे अपना डीबीटी पेमेंट स्कॉलरशिप का पेमेंट को चेक करेंगे, मैं एक स्टूडेंट का एक एक का डाटा को ट्रैक करके इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ लाइव कि उसको बहुत सारा पेमेंट पहले ही रिसीव हुआ, अभी भी मिल रहा, वो सारा डाटा रिकॉर्ड दिखा रहा जो कि उस PFMS का वेबसाइट में नहीं दिखा रहा था। तो देख सकते हैं आपको इस तरह लैंग्वेज अपना सेलेक्ट करना है और टिक करके नेक्स्ट कर देना। मैं अभी एक इसका नेक्स्ट करता हूँ, फिर इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। सबसे पहले आपको इस ऐप में रजिस्टर कर लेना। भारत सरकार का ऐप है, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से रजिस्टर कर सकते हैं।
पहले आपको रजिस्टर के लिए मोबाइल नंबर क्लिक कर देना है, इसको टिक करना, रजिस्टर कर देना। रजिस्टर पहले से किया हुआ है तो डायरेक्ट लॉगिन करेंगे। परमिशन को कैंसिल कर देते हैं। उसके बाद लॉगिन विथ आप लोग ओटीपी करेंगे, एम पिन अगर नहीं मालूम है तो। तो लॉगिन विथ ओटीपी करना है, मोबाइल नंबर को यहाँ पर आपको फिल करना है और सेंड ओटीपी में क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह के इंटरफेस ओपन होगा, आपका ओटीपी आ जाएगा और वेरीफाई आपको कर लेना है। जैसे ओटीपी वगैरह नहीं आता और एक बार ट्राई कीजिएगा तो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च वाला ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर भी आपको लिखना है PFMS. पहले आप लोग कंप्लीट देख लीजिए, यहाँ पर भी सर्च करने का दो तीन तरीका है, तो पहले कहाँ से चेक करना है उसको देख लीजिए। PFMS लिखेंगे तो यहाँ पर भी ऑप्शन है नो योर पेमेंट्स, वहाँ पर भी ऑप्शन था नो योर पेमेंट्स, लेकिन वो नो योर पेमेंट्स एकदम मतलब बिना काम का है, किसी का डाटा फाइंड नहीं कराता। यहाँ पर नो योर पेमेंट्स में क्लिक करना है। उसके बाद क्या क्या लिखना देख सकते हैं, इस तरह बता रहा समथिंग वेंट रॉन्ग, तो कोई दिक्कत नहीं, एक बार आपको बैक आ जाना है, फिर दोबारा इन करना है, ठीक है। तो अभी आप लोग का फिर बता रहा सर्विस लुकिंग, तो कोई बात नहीं, फिर बैक करना है और फिर से चले जाना है जब तक ये नहीं बताया। देखिए अभी नहीं बताया, मतलब ये सही हो गया। यहाँ पर बैंक का नाम सर्च कर रहा आ रहा है। अभी यहाँ पर हमको यूको बैंक लेना है क्योंकि उसी उस स्टूडेंट का यूको बैंक है। फिर अकाउंट नंबर का आप लोग को यहाँ पर लिखना है, हम कॉपी करके रखें, पेस्ट कर दिए और सबमिट वाला में आपको क्लिक करना है। फिर समथिंग वेंट रॉन्ग बताया, कोई बात नहीं, इस ऐप में थोड़ा सा सर्वर प्रॉब्लम कर रहा है। देख सकते हैं इस स्टूडेंट को तीन तरह का सा योजना का पैसा मिला। पहले तो national means Q merit student को स्कॉलरशिप का पेमेंट रिसीव हुआ बारह हज़ार करके दो बार, जो कि हम ही अप्लाई किए और इसका पेमेंट का वीडियो भी हम बनाए, तो आप लोग देखेंगे इसका दो बार मिला। फर्स्ट वाला में क्लिक कर रहे हैं तो सत्रह अप्रैल का मेरा वीडियो देख लीजिएगा। स्कॉलरशिप पेमेंट वाला इसी स्टूडेंट का नाम है पूजा कुमारी, जो कि बताएं। अभी देख सकते हैं इसके अकाउंट का लास्ट में जो भी बताए तो वहाँ पर वही अकाउंट नंबर है, यूको बैंक का लास्ट डिजिट तीन डिजिट देख लीजिए, कंप्लीट तो नहीं दिखा सकते। उसके बाद इसको स्क्रॉल करते हैं, देख सकते हैं बारह हज़ार रुपया इसको पेमेंट रिसीव हुआ। फिर इसको बैक करते हैं एक बार। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर झारखंड सर्व शिक्षा अभियान स्कूल के तरफ से इसको पेमेंट मिला, कुछ योजना का पैसा देख सकते हैं, स्कॉलरशिप का कुछ है, कॉपी किताब रहता है गर्ल्स स्टूडेंट का, वही है चार सौ रुपया मिला है। फिर तीन बार कुछ मिला, फिर चार सौ रुपया और एक बार मिला है, देख सकते हो दो नौ अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को। फिर यहाँ पर आप देख सकते हो दो सौ रुपया अभी मिला है, ये इक्कीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस को। तो देख सकते हैं स्टूडेंट का सारा जितना भी गवर्नमेंट के तरफ से आया हुआ स्कॉलरशिप का पेमेंट, डीबीटी पेमेंट है, इसका यहाँ पर अकाउंट नंबर से चेक कर लिए बिना ओटीपी का। तो अगर आप लोग को जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड ग्रुप में शेयर करें, जो भी चेक करना है यहाँ पर आके आप लोग चेक कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड, मिलता है अब नेक्स्ट वीडियो।